हलो एव्रिवन वेलकम बेक टू मैं यूटुब चैनल दा मायास हिंदी आज की वीडियो में गईस में आपको हरवल हील ब्रांड के केशो हील अल्टरा हेयर ओयल के बारे में रिव्यू दूंगी तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा अमेजिंग और इंपोटेंट होने वाली है तो पूरी वीडियो को देखना न भूले चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर दे बेल आइकन पर प्रेस कर दे जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के उपन बात कर लेते हैं हरवल हील ब्रांट के केशो हील अल्ट्रा हेर ओयल के बारे में ये ओयल गैस आपके बालों को डेंडर फ्री बनाने में मदद करता है और आपके बालों को काफी खुबसूरत बनाने का काम करेगा और आपके बालों को जोड़ों से मजबूत बनाने में भी मदद करेगा इंग्रीजेंट के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें कोई भी ऐसा हमफल केमिकल नहीं है जो आपके बालों को कोई नुकसान पहुचाए बल्कि आपके बालो को healthy और स्वस्त बनाये मादद करता है तो देख लेते हैं गईस के इसके अधर कौन-कौन सी इंग्रीजिएंट है जो कि आपके बालो को healthy बनाये मादद करेंगे इसके अंदर इंग्रीडेंट की रुप़े हैं, तील-کोकोनट तील, आवला, भंघ्राज, और मे्थी, यह सारे इंग्रीडेंट जोके आपके बालों को 맞्वेरे बनाते हैं और जोड़ों से मजबूत बनाने का काम करेंगे और यूज करने का तरीका तो guys आप इस oil को जितने आपके बालों की लेनता है उस according आपको ये oil का amount लेना है और बालों की जड़ों में अच्छी से massage करते हुए आप इसे apply करें अगर आप इस को निमेत रूप से apply करते हैं तो आपके जो बालों की समस्या है वो पूरी तरीके से दूर हो जाएगी और आपके बाल एकदम खुबसरोत शायनी और शॉक्त दिखाई देने लगेंगे प्राइस की बात करें तो गईस इसका प्राइस कोई fix नहीं है टाइम के according उपर नीचे होता रहता है इसका जो प्राइस है वो है 245 रुपए यानि कि 100 ml की packaging आपको 245 रुपए में मिलेगी जिसे आप online खरी सकते हैं market से purchase कर सकते हैं जैसा भी दोस्तों आपको सही लगे आप इसे वहाँ से खरी सकते हैं वो आपकी choice की उपर depend करता है मैं तो गईस आपको यही suggest करूंगी कि जहां भी आपको सस्ता affordable मिले आप इसे वहीं से purchase करें वैसे तो guys हमने description box में इस product का link mention कर रखा है अगर आप चाहें तो उस link पे click करके भी इस product को खरी सकते हैं याद रखे guys कोई भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry data आप ज़रू चेक कर लें कुछ लोग guys expiry date के बिना ही product को purchase तो कर लेते हैं फिर उसका इस्तिमाल करते हैं तो उने side effect होने लगते हैं इसका main reason यह है कि आपने एक expiry product का इस्तिमाल किया है तो अब इसी बात है उसका side effect तो होना ही होना है तो हमेशा ध्यान रखना है कि हाँ जो भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry date तो अपन को चेक करनी ही करनी है आपके बालों के लिए काफी ज़्यादा best रहेगा बस आपको ध्यान रखना है कि इस oil के इस्तिमाल में लेने के बाद देदिया आपके बाल और भी ज़्यादा ज़ड़ रहे हैं तो उसी time आप इसी इस्तिमाल में लेना बंद कर दें और doctor से consult आप जरूर करें तो गईस आज की वीडियो में बस आपको इतना ही बताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक किजे फ्रेंड और के साथ शेयर किजे सस्क्राइब किजे जिससे आपको हमारी नएने वीडियो के अपडेट मिलती रहे नएनी जानकारिया करननी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकती हैं हम आपके लिए एबलिबल रहेंगे आपकी सायता जरूर करेंगे सोग इस चैनल को लाइक और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद